समझो हार हो गई अगर मान लिया जाए, जीत निश्चित ही होगी अगर ठान लिया जाए। हिमालय को भी फतह किया जा सकता है मेरे दोस्त, अगर अपनी सच्ची लगन और ताकत को पहचान लिया जाए। तो एनर्जी बूस्टर आपका अपना channel quiz of the day with A J में आपका स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं लेकर के आया हूं industrial safety related most important selected questions, और safety Related questions का ये हमारा पार्ट टू है। part-1 अगर आपसे बाई चांस मिस हो गया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा करके part-1 जरूर से जरूर देख लें, क्योंकि हमारे एक वीडियो का एक एक क्वेश्चन काफ़ी शानदार और सेलेक्टेड क्वेश्चंस होता है। तो बिना समय गवाते हुए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चंस की तरफ। पहले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहता हूं कि वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर होगा, लेकिन आपको इसमें कंटेंट काफ़ी ज़बरदस्त मिलेंगे। वीडियो के अंत तक बने रहिए, आपको वीडियो के अंत में ये फील होगा कि एग्जामिनेशन में हमारा वीडियो आपको कितना हेल्प देने वाला है। ठीक है, क्योंकि वीडियो लंबा होने का वजह यह है क्योंकि मैं क्वेश्चंस के साथ साथ ज़बरदस्त एक्सप्लेनेशन लाने का कोशिश किया हूँ, काफ़ी मेहनत करके आपके लिए वीडियो लाया हूँ। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है, the explosion explosive limit of a flammable liquid in air is usually expressed in. Flammable liquid का एक्सप्लोसिव लिमिट किस में एक्सप्रेस किया जाता है? परसेंटेज बाय वॉल्यूम में, या परसेंटेज बाय मास में, या परसेंटेज में, या any one of the above. तो एक बार इसका आप लोग आंसर सोच लीजिए। इसका जो राइट आंसर है वो है परसेंटेज बाय वॉल्यूम। अब मैं आपको एक्सप्लोसिव लिमिट कुछ लिक्विड का आपको एक डाटा लेकर के आया हूं, देख लीजिए, जो कि आपको वहां से भी क्वेश्चन मिलेगा। इसमें कुछ फ्यूल्स हैं जैसे methane, butane, propane, ethanol, gasoline, isopropyl alcohol, ethyl ether, xylene, toluene, ये सारे फ्लेमेबल फ्यूल्स हैं जिसका कि लोअर फ्लेमेबल लिमिट या एक्सप्लोजन लिमिट दोनों इक्वल होता है, और अपर फ्लेमेबल लिक्विड मतलब एल ई एल, जिसको एल ई एल बोलते हैं, लोअर एक्सप्लोजन लिमिट, उसी को एल एफ एल भी बोलते हैं। ठीक है, लोअर फ्लेमेबिलिटी लिमिट। ओके, तो कंफ्यूज नहीं होना है, ये एल ई एल और यू एल ई है। तो ये डाटा लाने का मेरा मेन पर्पस क्या है, एक तो आप ये देख लीजिए कि जितना भी डाटा दिया हुआ है ये सब परसेंटेज बाय वॉल्यूम में है, जो कि क्वेश्चन इस क्वेश्चन में यही पूछ रहा था कि जो फ्लेमेबल लिमिट होता है, एक्सप्लोजन लिमिट, वो किस यूनिट में रहता है। तो उसका तो आंसर ये हो गया। लेकिन ये डाटा फिर क्यों लाए, इतना बताने के लिए डाटा क्यों लाए, क्योंकि आपको किसी किसी एग्जाम में पूछ देगा। एज फॉर एग्जाम्पल मैं एक एक पेपर में देखा था, जैसे पूछ दिया था कि हाइड्रोजन का एग्जाम्पल आपको दे दिए कि हाइड्रोजन का एक्सप्लोजन लिमिट क्या होता है, तो एल ई एल उसका चार होता है और यू एल जो है पचहत्तर होता है। मतलब अगर आपको बोला जाए तो रेंज में इस तरह से चार से लेके पचहत्तर तक, फोर टू सेवेंटी फाइव, ये उसका एक्सप्लोजन लिमिट होता है। तो ये भी अपने आप में क्वेश्चंस हैं, इसमें कुछ डाटा कुछ जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जैसे हाइड्रोजन का अक्सर पूछा जाता है, मीथेन का भी पूछा जाता है। तो इस तरह से आप ये डाटा एक बार देख लीजिए, पूरा का मैं बोलूँगा नहीं, वीडियो लंबा होगा, ठीक है। तो एक बार आप वीडियो पॉज करके डाटा को आप एक बार देख लें, ठीक है। तो चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारा, which one of the following characteristic of flammable liquid is responsible to select a proper type of fire extinguisher। मतलब ये कह रहा है इसमें से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक जो है फ्लेमेबल लिक्विड का वो रिस्पॉन्सिबल है किसके लिए, कि कौन कि कौन सा टाइप का हम फायर एक्सटिंग्विशर यूज करेंगे, ये वो कौन सा कैरेक्टरिस्टिक पे डिपेंड करता है। तो option A specific gravity, option B vapour density, option C boiling point और ऑप्शन डी फ्लैश पॉइंट। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option A specific gravity. M C Q questions लाने का पर्पस यही होता है कि एक बार आप लोग उसका आंसर जरूर से जरूर सोच लें, जिससे कि आपका प्रैक्टिस भी होता रहेगा। अगर आप गलत आंसर लगाएंगे तो भी अगर हम जब सही बताएंगे तो आपका कॉन्फिडेंस वो बूस्टअप होगा, सही बताएंगे तो भी, अगर गलत बताएंगे तो आपको वहाँ पे याद रखना है, नोट डाउन कर लेना है, तो इस तरह से आपका तैयारी बेटर होता चला जाएगा, ठीक है। तो फिर चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन पे जाने से पहले आपको थोड़ा सा रिमाइंड करवा देते हैं। जैसे स्पेसिफिक ग्रेविटी का चर्चा हुआ तो कोई कोई दोस्त भूल गए होंगे कि स्पेसिफिक ग्रेविटी क्या होता है, तो मैं आपको बता दूं, कोई भी ऑब्जेक्ट है जिसका डेंसिटी, ठीक है, और divided by density of fluid, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं स्पेसिफिक ग्रेविटी। कोई भी ऑब्जेक्ट है उसका डेंसिटी डिवाइडेड। तो अब चलते हैं, ये देखते हैं कि कौन सा एक्सटिंग्विशर कब ज़रूरत पड़ेगा, तब हम हमारा सिलेक्शन जो होगा एक्सटिंग्विशर का कैसे सेलेक्ट करना है। तो वाटर वाला एक्सटिंग्विशर कब यूज़ करना है, तो जब ऑर्डिनरी सॉलिड मटेरियल का होगा, सॉलिड मटेरियल से जो आग लगेगी उसको बुझाने के लिए वाटर वाला यूज़ करेंगे। अब फोम वाला किसके लिए, तो इसके लिए भी और साथ साथ लिक्विड वाले के लिए भी, ठीक है। और ये ड्राई केमिकल पाउडर, पाउडर वाला कहाँ पे, ये पाउडर वाला जहाँ जो आग सॉलिड से लगेगा वहाँ पे पाउडर वाला यूज़ नहीं करना है, बाकी सभी जगह पे यूज़ हम कर सकते हैं। देखिए फ्लेमेबल लिक्विड में भी, फ्लेमेबल गैस में भी, और जो इलेक्ट्रिसिटी के वजह से लग जाएगा, तीनों में हम लोग ये पाउडर वाला यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
इसके बाद ड्राई केमिकल पाउडर, ये ये देखिए इस सब में यूज़ किया जा सकता है। फिर इसी तरह से क्लीन एजेंट, इस तरह से ये सब में यूज़ किया जाएगा। और कार्बन डाइऑक्साइड वाला जो है ये इंपॉर्टेंट है, कार्बन डाइऑक्साइड वाला ये सॉलिड मटेरियल वाले में कार्बन डाइऑक्साइड वाला यूज़ नहीं किया जा सकता है, बाकी सब में यूज़ करना है, ठीक है। तो इस तरह से इसमें जो इम्पॉर्टेंट है वो आपको वाटर वाला कहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है, और ड्राई केमिकल पाउडर वाला कहाँ पे यूज़ करेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड वाला कहाँ पे यूज़ करेंगे। तो ये आपको टाइप्स ऑफ एक्सटिंग्विशर है जो कि किस टाइप का फायर होगा तब आप यूज़ करेंगे, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है water as extinguishing agent can be expressed by code number. अब देखिए वाटर वाला जो एक्सटिंग्विशर होगा, वाटर एक एक्सटिंग्विशिंग एजेंट है, उसका कोड क्या होता है? तो option A one, option B two, option C three, option D four. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए वन। वाटर वाला जो एक्सटिंग्विशर होगा उसका कोड जो होगा वो होगा वन। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन अक्सर पूछता है, ठीक है। इसी तरह से एक क्वेश्चन यहाँ पे और है कि फोम वाला जो एक्सटिंग्विशिंग होगा एक्सटिंग्विशर उसका कोड क्या होगा। तो एक तो अभी बताया वाटर वाला, यहाँ डायरेक्ट मैं आंसर नहीं बता देता हूँ। दो वाला जो कोड होता है वो फोम वाले के लिए होता है, ठीक है। और यहाँ पे एक क्वेश्चन और लेके आ गया हूँ कि जो ड्राई केमिकल पाउडर वाला होगा, डी सी पी वाला या C O two carbon dioxide वाला, वो उसका जो कोड होता है वो होता है थ्री। तो यहाँ पे एक बार फिर से मैं रिमाइंड करा देता हूँ कि वाटर वाले का कितना होता है वन, फोम वाले का कितना होता है टू, और डी सी पी और सी ओ टू के लिए यहाँ पे आप थ्री देख ही रहे हैं। तो ये कोड अक्सर पूछा जा सकता पूछा जाता है एग्जाम में, ठीक है। चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है which one of the following colour level required on a non flammable compressed gas container for transportation. अब अब ये बताना है कि अगर कोई नॉन फ्लेमेबल कंप्रेस्ड गैस है उसको कहीं ट्रांसपोर्ट करना है तो उसके कंटेनर को किस टाइप का कलर से पेंट किया जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए कह रहा है green, option B white, option C black, option D red. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। और एक बार हम आपको थोड़ा सबके बारे में एक बार चर्चा कर देते हैं। ये देख लीजिए कि अगर एक्सप्लोसिव फ्लूइड को, एक्सप्लोसिव फ्लूइड को अगर ट्रांसपोर्ट करना है एक्सप्लोसिव मटेरियल को, ठीक है, तो उसका जो कंटेनर का कलर होगा वो ऑरेंज होगा। अगर फ्लेमेबल होगा तो उसका रेड होगा, और नॉन फ्लेमेबल है, अभी क्वेश्चन में नॉन फ्लेमेबल का पूछ रहा था, तो वो जो होगा वो ग्रीन होगा, ठीक है। और ये जो जितना भी एक एक करके आप देख रहे हैं सब अपने आप में एक क्वेश्चन है, सब अपने आप में एक क्वेश्चन है, आपको किसी न किसी एग्जाम में कोई पूछा जा सकता है। अब जैसे पूछ देगा कि ऑक्सीजन अगर ट्रांसपोर्टेशन करना है तो उसका कलर क्या होगा, येलो होगा। अगर आपसे पूछ देगा कि कोई फ्लेमेबल सॉलिड, कोई फ्लेमेबल सॉलिड को अगर ट्रांसपोर्ट करना है तो उसका कौन सा होगा, red and white strip strips होगा, ठीक है। इसी तरह से एक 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 क्वेश्चन आप जितना भी आप देख रहे हैं ये सब अपने आप में एक क्वेश्चन है, आप एक बार इसको देख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। जैसे कि कोई कोरोसिव लिक्विड है, कोई कोरोसिव फ्लूइड है, उसको लेके जाना है तो कहाँ उस टैंकर का जो कलर होगा वो हाफ वाइट और हाफ ब्लैक होगा। तो इस तरह से कलर कलर कोडिंग है। ये कौन सा मटेरियल जो लेके जाना है उसके टैंकर्स को कौन सा कलर से पेंट किया जाता है, ये कलर कोड है इसका। तो यहाँ से भी क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल तो आप देख ही रहे हैं, यहाँ पे पूछा पूछा गया था कि नॉन फ्लेमेबल कंप्रेस्ड गैस के लिए तो ग्रीन, अभी आपको दिखाएं व्हाइट किसका है, ब्लैक किसका है, रेड किसका है, वो तो आप देख ही चुके हैं। अब चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है what is the length of safety belt. अब देखिए safety बेल्ट का लेंथ आपसे पूछा जाता है, one point eight metre, one point five metre, two metre और टू पॉइंट फाइव मीटर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है वन पॉइंट एट मीटर, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है if fuel is removed from a fire it is called. अब देखिए जैसे कोई आग लग गया हो, किसी चीज़ के वजह से आग लगा है, अब फ्यूल को वहां से रिमूव कर देंगे तो उस मेथड को क्या बोलते हैं? Option A starvation, option B remove of fuel, option C cooling और option D cut off heat. तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए स्टार्वेशन। अब देखिए यहाँ से क्वेश्चन जो पूछा जाता है ये तीनों आप देख लीजिए, देखिए अगले स्लाइड में आपको क्लियर हो जाएगा। अब देखिए जैसे रिमूवल ऑफ फ्यूल पूछा है तो वो होता है स्टार्वेशन। अगर रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन, जैसे आग लगने के लिए आप लोग जानते हैं कि फ्यूल ऑक्सीजन और ये सोर्स ऑफ इग्निशन चाहिए, ठीक है। तो अगर आप ये फ्यूल को वहाँ से रिमूव करते हैं तो उस मेथड को कहते हैं स्टार्वेशन। अक्सर एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है, ध्यान से देख लीजिए, ठीक है, सीरियस होकर के वहाँ एग्जाम में आप कंफ्यूज हो जाएंगे। ऑक्सीजन ऑक्सीजन को जब रिमूव करते हैं उसको बोलते हैं स्मूदरिंग, ठीक है, और कूलिंग जब वो सोर्स ऑफ इग्निशन को अलग किया जाता है तो उसको बोलते हैं कूलिंग, ठीक है। तो कंफ्यूज एग्जाम में अक्सर स्टार्वेशन स्मूदरिंग में डाउट हो जाता है, कंफ्यूजन हो जाता है, इसलिए आप लोग ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है अगला क्वेश्चन है how many types of hydrant hydrant used in fire fighting. अब फायर फाइटिंग में कितने टाइप का हाइड्रेंट यूज किया जाता है? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी आठ और ऑप्शन डी नन। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए दो टाइप का। अब देखिए कौन कौन सा टाइप का होता है, तो ये देखिए फायर हाइड्रेंट जो होता है वो दो टाइप का होता है, ड्राई बैरल और वेट बैरल, ठीक है। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे फोटो में, ये टू डी में है, आप यहाँ थ्री डी में भी देख सकते हैं, ठीक है। Types of fire hydrant system, dry barrel और वेट बैरल, दो टाइप का फायर हाइड्रेंट होता है, ये आप देख सकते हैं थ्री डी में भी, ठीक है, टू डी में। और बाकी आप जो इसमें लिखा है आप एक बार पढ़ लीजिएगा, यहाँ पे ज़्यादा अभी एज पर क्वेश्चन अभी ज़रूरत नहीं है, वीडियो पॉज करके आप लोग पढ़ सकते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है I S code of safety helmet. अब आपको बताना है safety हेलमेट का जो I S code होता है वो कितना होता है, ठीक है। तो अगर आपको पता है तो बताइए, इसका मैं डायरेक्ट आंसर बताऊंगा, इसका ऑप्शन पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है option C, I S two nine two five और नाइनटीन एट्टी फोर। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन है what is the permissible noise level for eight hours. Eight hours duty के लिए परमिसिबल नॉइज लेवल कितना होना चाहिए? Option A ninety, option B one twenty, option C fifty और ऑप्शन डी सेवेंटी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है नाइन्टी। कभी कभी क्या होता है कि ऑप्शन में नाइन्टी नहीं रहता, एट्टी फाइव रहता है, तो वहाँ पे आपको एट्टी फाइव लगाना है। ये देखिए what is the permissible noise level for eight hours duty. देखिए the National Institute of Occupational Safety and Health N I O S H, ये भी कभी कभी पूछ पूछ सकता है आपसे कि N I O S H का फुल फॉर्म क्या होता है। वही रिकमेंड किया कि जो वर्कर एट आवर्स ड्यूटी करेंगे उसको पचासी डेसिबल से ज़्यादा जो है सो नहीं, यहाँ पे नाइन्टी है, ठीक है, तो पचासी नाइन्टी आप ऑप्शन में ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप लगा सकते हैं, ठीक है।
चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन है, what is the safe distance of extinguisher operation from fire. अब आग से कितने दूर अलग हट करके आपको आग को बुझाना है। ऑप्शन ए छः फीट, ऑप्शन बी सात फीट और ऑप्शन सी आठ फीट और ऑप्शन डी चार फीट। तो इसका जो सेफ लिमिट है वो है आठ फीट। आठ से दस फीट के डिस्टेंस पे खड़ा होकर के आपको फायर फाइटिंग करना है, ठीक है। ये देखिए, it is what is safe distance to fight a fire. It is always advise to keep a distance while fire fighting for safety reason. Thumb rule is eight to ten feet. Okay, as per option आप लोग लगाएंगे। ओके, अब देखिए अगला क्वेश्चन है, which fire extinguisher filled with carbon tetrachloride and bromochlorodifluoromethane B C F. तो इसका जो इसका ऑप्शन है carbon dioxide, halon exchanger, foam type exchanger और ड्राई पाउडर, सॉरी एक्सटिंग्विशर, मैं एक्सचेंजर बोल दिया, एक्सटिंग्विशर। ओके, तो इसका जो राइट आंसर है वो है हेलोन फायर एक्सटिंग्विशर, ठीक है। और ये देख सकते हैं आप, हेलोन फायर एक्सटिंग्विशर का फोटो भी है, ठीक है। तो अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, what A denotes in A B C of first aid. First aid का एबीसी जो होता है उसका ए क्या डिनोट करता है? Airway, attention, arresting, atmosphere. तो इसका जो राइट आंसर है वो है एयरवे, ठीक है। अब कभी कभी बी भी पूछ देगा, एबीसी का बी क्या होता है, तो आप देख लीजिए ऑप्शन ऑप्शन ये देखिए, एबीसी में अगर आपसे सी पूछे पूछा जाएगा तो वो होता है कंप्रेशन, ए पूछा जाएगा एयरवे, और अगर बी पूछा जाएगा तो ब्रीदिंग। ओके, ठीक है। कभी कभी सी पूछेगा, कभी बी पूछेगा, कभी ए पूछेगा, आपसे कुछ भी पूछ सकता है या फिर तीनों पूछ सकता है। तो ए सी वहाँ पे कंप्रेशन, एयरवे और ब्रीदिंग। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चंस के तरफ। अगला क्वेश्चन है, what is the colour code of plastic waste bin. अब प्लास्टिक वेस्ट का जो डस्टबिन होता है उसका कलर कोड क्या बनाया गया है, तो ये आपको हम एक इमेज दिखा देते हैं, यहाँ से आप लोग समझ जाएंगे। ये देखिए, कलर कोड वेस्ट बिन का कलर जो है वो हजार्डस वेस्ट जो होगा उसका रेड है, ठीक है, और जो प्लास्टिक वेस्ट होगा उसका ब्लू है, जो ग्लास वाला होगा उसका येलो है, और जो मेटल वाला होगा उसका ब्लैक है। तो ये कलर कोड वेस्ट ये कभी कभी पूछा जाता है।
चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन है this symbol means which of the following. अब देखिए, अब ये ये जो सिंबल आप देख रहे हैं इसका क्या मतलब है। ऑप्शन आप लोग देखिए, option A danger ionizing radiation, danger how hanging and, इसका ऑप्शन आप लोग ये देख लीजिए, मैं आपको इसका राइट आंसर बताने वाला हूं। इसका जो राइट आंसर है यह है ऑप्शन ए, डेंजर आयोनाइजिंग और रेडिएशन। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन है, अब देखिए ये सिंबल क्या डिनोट करता है। ऑनलाइन एग्जाम आजकल सब होता है तो उसमें अक्सर ये ऑफलाइन वाले में, पेपर वाले में तो इमेज में आप थोड़ा कंफ्यूज कर जाएंगे क्योंकि ये ब्लैक एंड वाइट आ जाता है, बट अगर ऑनलाइन आप कोई एग्जाम देंगे तो वहाँ पे पिक्चर आपको सेम टू सेम यही देखने को मिलेगा। तो इसका जो आंसर है वो है कोरोसिव। ठीक है, कोरोसिव हजार्ड का ये सिंबल है। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन है a normal conversation register at about. हम लोग सामान्य बातचीत के दौरान कितना डेसिबल आवाज़ होता है, कितना आप अच्छे से जानते हैं डेसिबल जो है साउंड को मेज़र करने का यूनिट है। तो नॉर्मल बातचीत में कितना डेसिबल शोर होता है, जीरो से दस, दस से बीस, तीस से चालीस, पचास से साठ। तो इसका जो राइट आंसर है यहाँ पे वो है पचास से साठ। ठीक है, अब देखिए कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंटेंसिटी मैं लेके आया हूँ। जैसे हम जब हम लोग नॉर्मली सांस लेते हैं तो दस डेसिबल शोर होता है। ठीक है, और जो इम्पॉर्टेंट है वो देखिए नॉर्मल कन्वर्सेशन के दौरान जो होता है पैंतीस से साठ, इसका साठ ये वाला देखिए साठ रेंज साठ रेंज तक जो है सो आवाज़ होती है। ऑप्शन में वहाँ पे तीस से चालीस भी था, बट वहाँ पे चालीस से साठ लगाया क्योंकि साठ तक जो है सो आवाज़ होती है। ठीक है, या फिर ट्रैफिक में जो होता है पचास से नब्बे होता है। ठीक है, तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है OSHA restrict ladders from being higher than. OSHA जो है लेडर्स कितना से ज़्यादा नहीं बड़ा होना चाहिए, ऐसा रिस्ट्रिक्ट किया है। तो बीस फीट से ज़्यादा जो है इंडस्ट्री में लेडर नहीं होना चाहिए। ठीक है, जैसे कोई कॉलम पे चढ़ने के लिए आप लोग इंडस्ट्री में अगर अप्रेंटिस किए हैं तो देखे होंगे कि लेडर जो बनाया होता है ये बीस फीट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब देखिए, अब आपके मन में आ रहा होगा ओसा के बारे में, ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है ओसा का फुल फॉर्म क्या है, occupational safety safety health administration. Okay, चलते हैं फिर अगले क्वेश्चन के तरफ। अगला क्वेश्चन है the acronyms PASS use for fire extinguisher operation stands for. अब देखिए, ये आप लोग जानते ही होंगे, पास जो यूज़ किया जाता है, कई बार ये आसान क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में ऑप्शन देख करके लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ठीक है। तो पास का जो वो फायर फाइटिंग में जो फार्मूला है वो क्या है, आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका मैं राइट आंसर एक बार बता देता हूँ, आप लोग एक बार पहले सोच लीजिए पहले। इसका जो राइट आंसर है वो है pull, aim, squeeze and sweep, ठीक है। और इसका आपको ये देखिए, ये देख लीजिए, पास, पुल, एम, स्क्वीज और स्वीप, ठीक है। इस तरह से ये भी आसान क्वेश्चन है लेकिन एग्जाम में कभी कभी लोग कंफ्यूज कर जाते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है what is stale. अब स्टेल क्या होता है, स्टेल क्या होता है, तो इसका जो वो होता है short term explosive, short term exposure limit, ठीक है, ये इसका फुल फॉर्म ही है। ओके, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन पे चलने से पहले आपको हम बता देना चाहते हैं कुछ गैस इंपॉर्टेंट दिया हुआ है जिसका यहाँ पे ये स्टेल वैल्यू दिया हुआ है, यही अभी हम बोल रहे थे आपको, ठीक है। और टी एल वी वैल्यू भी दिया है, टी एल वी जो होता है थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू होता है, और I D L H भी यहाँ पे दिया हुआ है, आगे बताएंगे I D L H क्या होता है। कुछ इंपॉर्टेंट है ये आप देख लीजिए। जैसे आपसे एच टू एस का स्टेल वैल्यू होता है फिफ्टीन होता है, ये भी कभी कभी पूछा जाता है। कार्बन मोनोऑक्साइड का स्टेल वैल्यू होता है पचास होता है। अब यहाँ पे ये टी एल वी अभी बताया क्या, थ्रेशोल्ड लिमिट वैल्यू। अब देखिए I D L H क्या होता है, ये मन में आ रहा होगा, तो ये देखिए I D L H क्या होता है, तो I D L H का फुल फॉर्म जो होता है immediately dangerous to life और हेल्थ, ठीक है। उसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है what does C O S H H stands for. अब C O S H H क्या होता है, ये ये safety में ये आप टर्म अगर सुने हैं तो बताइए इसका आंसर क्या होगा एज पर ऑप्शंस। मैं तो अब इसके बाद आंसर ही बता दूंगा इसका। देखिए एक बार ये देख लीजिए, C O S S C O S H H जो होता है वो होता है control of substance hazard to health, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option A, control of substance hazard to health, ठीक है।
और ये क्या होता है ये थोड़ा सा यहाँ पर पढ़ पढ़ लेते हैं क्या होता है ये। ये देखिए ये क्या होता है। It acronym is used for used to refer to regulation and guideline that aim to protect worker from the risk associated with exposure to hazard substance in workplaces. ठीक है, the correct answer highlight the main purpose of C O S H, which is not which is to control the control and manage the uses of substance that could be harm to the health of individual in working environment. ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब देखिए ये सब safety से रिलेटेड ये काफ़ी ये डिफिकल्ट क्वेश्चन में आता है, एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन आ जाए अगर अगर एक बार आपका देखा हुआ नहीं रहेगा तो सही लगने का संभावना ही नहीं है। ठीक है, अब देखिए R I D D O R का फुल फॉर्म क्या होता है, ये देख लीजिए क्या होता है इसका पहले answer. R I D D O R stands for reporting of injuries, disease and dangerous occurrence regulation. ठीक है, और ये क्या होता है एक बार आप लोग इसको वीडियो पॉज करके पूरा पढ़ लीजिए तो ज़्यादा बेटर होगा, ज़्यादा क्लियर होगा। ये देखिए इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, option B, reporting of injuries, disease and dangerous occurrence regulations. Okay, उसके बाद लास्ट, उसके बाद ये OSHA is a part of dash department of labour. कहाँ का है ये ओसा? अभी ओसा का फुल फॉर्म आपको बताएं, ये तो आप तो आपको बता दूं ये यू एस का है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है national safety day celebrated every year on. अब नेशनल safety डे जो है हर साल वो मनाया जाता है कितने तारीख को? चार मार्च को। तो इस तरह से ये हमारे आज की वीडियो का टोटल पच्चीस क्वेश्चंस हुआ। इसके बाद मैं safety से रिलेटेड हो सकता है एक दो वीडियो और लाऊंगा। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारा channel quiz of the day with A J को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। अगर ऑलरेडी आप सब्सक्राइब किए हुए हैं तो अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, जिससे कि आपको most important selected M C Q questions आपको मिलेंगे, आने वाले एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर कर दीजिए, जिससे कि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहेगा और मैं आपके लिए ज़बरदस्त कंटेंट लाता रहूँगा। ठीक है, तो पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।